एनीवेज यहाँ पे ये समझाएगा कि इनइक्वालिटी को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो अब हमने क्या किया कि फर्स्ट और ये जो सेकंड है इनको मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो मल्टीप्लाई वन एंड टू, ठीक है, तो आ जाएगा A plus B plus C by three into दूसरे में था A B plus B C plus C A by three is greater than equals to right hand side में एक में था A B C raise to one by three, ये ठीक है ये, और दूसरे में यहाँ से आ गया A square B square C square raise to power one by three, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं A plus B plus C into A B plus B C plus C A whole divided by nine is greater than equals to, इसमें पावर बराबर है तो वन बाई थ्री कॉमन ले लिया, तो अंदर जाके कितना हो जाएगा A cube B cube C cube raise to power one by three which will become A B C, nine को उधर ले गए तो आ जाएगा A plus B plus C into A B plus B C plus C A is greater than equals to nine A B C, ठीक है। तो जो प्रूव करना था वो यही था, ठीक है, तो हो गया प्रूव। बट हमने इसको मेथड वन बोला था, कोई बात नहीं, मेथड टू भी कर लेते हैं, ठीक है। मेथड टू क्या करना, अपने आप करना, do it yourself. कैसे, यहाँ पे नाइन दिखाई दिया हमें, तो मेरे पास एक लाइन ऑफ थिंकिंग क्या हो सकती है कि हमने लेफ्ट हैंड साइड को मल्टीप्लाई किया, ठीक है, ए बी को तीनों से मल्टीप्लाई किया, फिर बी सी को तीनों से मल्टीप्लाई किया, तो कितने टर्म आ गए, ए बी की वजह से तीन टर्म आ गए, बी सी की वजह से तीन टर्म आ गए, फिर सी ए को तीनों से मल्टीप्लाई कर तीन टर्म और आ गए, तो नौ टर्म आ गए। उनको मिलाया नहीं, मतलब A B C basically left hand side पे क्रिएट होगा एक से ज़्यादा जगह, तीन बार क्रिएट होगा, तो उसको मिला के तीन ए बी सी नहीं लिखा, अलग अलग लिखा रहने दिया सारे टर्म्स को, तो टोटल नौ टर्म्स लिखे होंगे, उनके ऊपर ए एम जी एम लगा दो, अपने आप ही आ जाएगा। वो मेथड टू हो गया, ठीक है। मेथड थ्री भी है। मेथड थ्री क्या है कि टू प्रूव क्या है, A plus B plus C into A B plus B C plus C A is greater than equals to nine A B C, ये प्रूव करना है। अब ए बी सी तो पॉजिटिव है, तो हमने क्या किया, इसको इधर ले गए इस ब्रैकेट में, तो इसको लिखा A plus B plus C, और अगर इस ब्रैकेट में ले जाओगे A B plus B C plus C A divided by A B C is greater than equals to nine.
इसको सिंप्लीफाई किया, a plus b plus c, one by a plus one by b plus one by c is greater than equals to nine, ये दिखाई दिया। अब अगर ये मतलब कहने का मतलब क्या है कि इसको प्रूव करो चाहे इसको प्रूव करो, एक ही बात है, तो इसको भी प्रूव कर सकते हैं। अब इसमें हमें क्या दिखाई दिया, तीन नंबर का सम दिखाई दिया और उनके रेसिप्रोकल का भी सम दिखाई दिया। तो रेसिप्रोकल जैसे इन्वॉल्व हो गया वैसे ही हमें एच एम की याद आई, हार्मोनिक मीन की। तो हम अब क्या बोलेंगे, नाउ ये ठीक है, प्रूव करना शुरू किया है हमने, अप्लाई, ये ठीक है, A M greater than and equals to G M is greater than equals to H M, तो A M greater than equals to H M भी होगा, तो ये अप्लाई किया ऑन ए बी सी, तो क्या हो जाएगा, ए एम क्या हो जाएगा, A plus B plus C by three, ये तो ए एम हो गया। एच एम कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन रेसिप्रोकल का सम, तो one by A plus one by B plus one by C, ठीक है। इस तीन को इधर ले गए, इसको इधर ले गए, तो आ जाएगा A plus B plus C into one by A plus one by B plus one by C is greater than equals to nine. ऐसे भी प्रूव कर सकते हैं, हैंस प्रूफ, ठीक है, हो गया प्रूव, बहुत सिंपल है, बस बहुत हो गया, तीन तीन मेथड बहुत है। फोर्थ पे आ गया। फोर्थ क्वेश्चन में क्या है, दोनों तरफ सिग्मा है, B C upon A cube और राइट हैंड साइड पे वन बाई ए, ठीक है। तो ठीक है, फोर्थ पे आ गए। फोर्थ पार्ट में क्या बोला है, टू प्रूव क्या है, sigma B C upon A cube is greater than equals to sigma one by A. Sigma sigma हटा के पहले अगर हमने ओपन करके लिखा तो इस sigma B C upon A cube का मतलब क्या है कि इस टाइप के जितने टर्म आ जाए तो लिख लो। तो अगर ए क्यूब नीचे है तो ऊपर बचे हुए बी और सी है, तो सिमेट्री से एक बार बी क्यूब नीचे होगा तो ऊपर ए सी आ जाएगा, फिर एक बार सी क्यूब नीचे होगा तो ऊपर ए बी आ जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड तो ये लिखा हुआ है, राइट हैंड साइड लिखा हुआ है one by A plus one by B plus one by C, ठीक है, ये प्रूव करना है। तो ये तो फिर वही बात हो गई, लेफ्ट हैंड साइड पे भी सम है, राइट हैंड साइड पे भी सम है, तो फिर एक से ज़्यादा इनइक्वालिटी को हम कुछ कर रहे होंगे, ए एम जी एम लगा रहे होंगे। तो फिर हमने लेफ्ट हैंड साइड पे क्या किया, एक बार ये नंबर लिया और ये नंबर लिया, इन दोनों के ऊपर ए एम जी एम लगाया, मतलब हमने ऐसे बोला अप्लाई ए एम जी एम, इसको तो यहीं पे छोड़ दिया, मतलब ये प्रूव करना है अभी, ए एम जी एम ऑन, ये पहला नंबर लिया B C upon A cube and A C upon B cube, तो this will imply B C upon A cube plus A C upon B cube is greater than equals to, ये ठीक है, x plus y by two और आएगा, is greater than equals to, ठीक है, थोड़ा सही से लिख लिया, ठीक है, greater than equals to root x y, तो रूट के अंदर यही B C upon A cube A C upon B cube कितना हो गया, दिस इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, एक ए बी और ये एक ए बी तो कैंसिल हो गया, ऊपर कितना बचा सी स्क्वायर, वहाँ से तो कितना आ गया सी अपॉन नीचे कितना बचेगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर बचेगा, एक ए बी तो कैंसिल हो गया तो उसकी वजह से ये आ गया, ठीक है, सी अपॉन ए बी, तो B C upon A cube plus A C upon B cube by two, यहाँ से कितना आ गया greater than equals to C upon A B, ये आ गया, ठीक है। तो सिमिलरली, ठीक है, सिमेट्री से हमने बाकी एक बार तो अब ये तो हमने ये दोनों का पेयर लिया था, तो अब एक बार इन दोनों का लिया और एक बार इन दोनों का लिया, तो फिर अब एक बार लिया हमने A C upon B cube plus A B upon C cube divided by two, वो हो जाएगा greater than equals to A upon B C, and फिर एक बार लिया हमने A B upon C cube plus B C upon A cube by two, that will be greater than equals to B upon A C. ये हो गया, इन तीनों को जोड़ दिया, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड पर कुछ ऐसे लिखा है alpha plus beta, beta plus gamma, gamma plus alpha, तो दो दो बार टर्म आ गए, तो नीचे भी दो लिखा है वो तो कैंसिल हो गया, तो लेफ्ट हैंड साइड पर तो एक ही बार बचेगा B C upon A cube plus A C upon B cube plus A B upon C cube. Left hand side पे तो यह हो गया, राइट हैंड साइड पे ऐसे आ गया C upon A B plus A upon B C plus B upon A C, ये आ गया, ठीक है, ये प्रूव हो गया। अब क्वेश्चन में तो ये थोड़ा दे रखा था, क्वेश्चन में तो उसने बोला रखा है one upon A, one upon B, one upon C, ये प्रूव करने के लिए बोल रखा था। अच्छा, तो ये तो कुछ और ही प्रूव हो गया, कोई बात नहीं। बेसिकली उसने बोला कि ये प्रूव करो alpha greater than equals to beta है, हमने प्रूव कर दिया कि alpha greater than equals to gamma है, ठीक है। अब बाई चांस अगर gamma greater than equals to beta हो जाए, ग्रेटर देन इक्वल्स टू होना चाहिए, तो फिर इन दोनों से क्या बनेगा कि alpha greater than equals to gamma greater than equals to beta ये आ जाएगा, तो यहाँ से ये भी प्रूव हो जाएगा।
ठीक है? उसका मतलब क्या है कि उसने तो बोला alpha greater than equals to beta, हमने प्रूव कर दिया alpha greater than equals to ये गामा। तो इससे तो प्रूव नहीं हुआ। अब तो अब हमें क्या प्रूव करना पड़ेगा? ये जो राइट हैंड साइड है, ये ठीक है, ये जो राइट हैंड साइड है, वो बीटा से बड़ी होनी चाहिए जो राइट हैंड साइड गिवन है। ये ठीक है मतलब इसको तो हमने छोड़ दिया, ऐसे छोड़ दिया। अब हमने ऐसे लिखा right hand side is equal to कितना हो गया? C upon A B plus A upon B C plus B upon A C ये हो गया। ठीक है, कुछ नहीं, हमने एलसीएम ले लिया, या फिर ऐसे बोलेगा इसमें ऊपर नीचे सी से मल्टीप्लाई कर दिया तो नीचे ए बी सी आ गया, ऊपर सी स्क्वायर आ गया। इसमें ए से मल्टीप्लाई कर दिया तो ऊपर ए स्क्वायर आ गया नीचे। तो इफेक्टिवली ये हो गया A square plus B square plus C square upon A B C ये ठीक है।